हेलो दोस्तों, आप सभी का KATARIA CLASSES में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आप सभी के बीच में नेहा। I hope आप सभी लोग स्वस्थ मस्त जबरदस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को धार दे रहे होंगे। KATARIA CLASSES में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। मेरी तरफ से आप सभी लोग मेरा प्रणाम स्वीकार करिएगा। अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। और हम अब एक और एक नया कीर्तिमान हासिल करने जा रहे हैं। बस दो चार लोगों की और हमारे परिवार में कमी है और ये परिवार अभी हमारा थ्री के का होने जा रहा है। कितना? थ्री के का होने जा रहा है। तो आप सभी लोगों के सपोर्ट और प्यार से ही हम लोग यहाँ तक आए। तो आप लोग फटाफट जल्दी से क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों तक इसके बारे में जरूर बताएं। पिछली क्लास हमारी मिट्टियों से संबंधित गई थी, लेकिन काली मिट्टी से संबंधित। आज हम लोग भारत में मिट्टियों के प्रकार क्या हैं उसके बारे में तो पहली क्लास में बातचीत किए थे। काली मिट्टी, रेगुलर आपके लेटेराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी है ना, आपकी मथुरी, मरुस्थली मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, इन सब लाल मिट्टी, इन सब मिट्टियों के बारे में बातचीत हुई थी। आज हम लोग शुरू करेंगे, छोटा-छोटा टॉपिक लेकर आएंगे ताकि आपको किसी प्रकार की समस्या भी ना हो और हम मिट्टी पर बातचीत भी कर लें। तो आज आपके सामने भारत में मिट्टियों के अगला क्लास होगा और सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइट मिट्टी है क्या? लेटेराइट मिट्टी में कौन सी फसल का उत्पादन हम लोग कर सकते हैं? तो आप देखेंगे लेटेराइट मिट्टी में हम लोग चाय का उत्पादन करते हैं। किसका? चाय का उत्पादन करते हैं सबसे ज्यादा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ चाय है, चाय का उत्पादन सबसे ज्यादा इस मिट्टी पर किया जाता है। ठीक है, यहाँ तक कि सारी बातों को आप सभी लोग इत्मीनान से बैठकर सुनेंगे। और अगर कुछ बच्चे जिनके पास ये बुक नहीं है, अगर नोट्स बनाना चाहें तो जरूर बना लें। आपके बीच में एपीएस का फॉर्म चल रहा है अभी, आप लास्ट डेट आने वाली है, अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो आप जाकर भर सकते हैं। और RO ARO का जस्ट आने वाला है, इसी वीक आ जाएगा, अक्टूबर के फर्स्ट वीक में ही याद आने वाला है, तो आप सभी लोग उसको भी देखकर कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे कहा गया लेटेराइट मिट्टी के बारे में बातचीत करेंगे। मैंने कहा था कि लेटेराइट मिट्टी या मिट्टी के अध्ययन को का, क्या कहा जाता है, तो आप सभी लोगों को पता था पेडोलॉजी कहा जाता है। और मिट्टी क्यों आवश्यक है, आइए बातचीत करते हैं। कहा गया लेटेराइट मिट्टी का सर्वप्रथम अध्ययन किसने, तो 1905 में। 1905 आपके इतिहास से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण ईयर है 1905, जरूर याद करके रखें। और कहेंगे बुकानन जी ने किया था। किसके द्वारा किया गया था? बुकानन द्वारा किया गया था। अगर लेटेराइट मिट्टी का सर्वप्रथम अध्ययन पूछा जाए तो कब? 1905 में। किसके द्वारा? तो बुकानन द्वारा किया। इनका नाम लैटिन भाषा के शब्द लेटर से, लिया गया है। कैसे? लेटर से लिया गया है, ठीक है ना। लेटेराइट मतलब लेटर से लिया गया है, जिसका अर्थ ईंट भिगाने पर क्या होती है, जिसका अर्थ ईंट भिगाने पर ये मिट्टी मक्खन की भांति मुलायम परंतु सूखने पर काफी कड़ी और ढेलेदार हो जाती है। आप देखेंगे जो ईंट जिससे बनती, जिससे आपके मकानों पर ईंटें लगी हैं, वो ईंट की जो मिट्टी, ऐसा तो है नहीं ईंट कहीं से पैदा होती है ना, ईंट मिट्टी के द्वारा बनाकर उसे पकाया जाता है। कैसे? पहले मिट्टी होती है और फिर उस मिट्टी को हम लोग क्या करते हैं, मिट्टी में पानी डालते हैं और पानी डालकर उसको भिगोई जाती है बहुत अच्छे से, और भिगोने के बाद उसको एक क्या होता है, सांचा होता है, उस सांचे पर मिट्टी को भर करके और कहा जाता है ईंट पाथी जा रही। जैसे आप गोबर पाथते हैं ना अपने घर में जलाने के लिए, उस तरह ईंट पाथी जाती, ईंट बनाई जाती है ना। और ईंट बनाने के क्रम पर आप देखेंगे ये मिट्टी जब आप किसी को यूट्यूब पर भी ईंट बनाते हुए देखेंगे तो ये मिट्टी जो होती बड़ी मुलायम, एकदम मखमल की तरह होती ना, बिल्कुल आपसे कहा जा रहा है कितनी भीगने पर मिट्टी मक्खन की तरह, मक्खन की बात मुलायम हो जाती है। परंतु सूखने पर, अब भाई सूखेगा, ईंट सूखता है, पहले के मकान आप देखेंगे अब पक्की ईंटें चलने लगी, पहले के मकान कच्ची ईंटों के, यही कच्ची ईंटें हुआ करती थी। सूखने के बाद ये कड़ी और रोड़ेदार, कैसे? और रोड़ेदार मतलब अगर ये मिट्टी को एक सांचे में नहीं डाला जाए तो इसके बड़े बड़े रोड़े और कड़े हो जाते थे, है ना। पहले के मकान आप देखते हैं कि जैसे जिनके यहाँ ईंट वगैरह नहीं ले पाते थे, मकान कच्चे भी होते थे, तो फिर उन रोड़ों को माध्यम से रख करके ना, एक कहा गया ना क्रमशीलता के साथ रख करके और उन रोड़ों से मकान बनाए और फिर ऊपर से मिट्टी से लीप दिया जाता था। कोई समझी नहीं ये रोड़े हैं कि इसमें क्या है ना, तो इस तरह। और कच्ची ईंटें, मैंने बताया ना पहले कच्ची ईंटों के मकान बनते थे, अब लोगों के यहाँ भट्ठा और फलाना ढिमका होने लगा है, तो उनमें क्या किया जाता है, पका लेते हैं आप लोग ना उन्हीं ईंटों को। कौन सी? यही ईंट है, ठीक है ना। तो आप देखेंगे कि लैटिन भाषा के शब्द से लेटर से लिया गया, जिसका अर्थ होता है ईंट भीगने पर, ईंट भीगने पर मिट्टियां मक्खन की भांति मुलायम हो जाती हैं। अब अगर उन मिट्टियों पर, जिस कच्चे मकानों की मिट्टियों से क्या बनी है, मकान बने, तो मैं अपनी एक जैसे कहते हैं ना कोई प्रक्रिया बताएं कि क्या आपने वास्तविकता में ऐसा देखा? हाँ बता रहे हैं ना, जहां मेरा मकान है, जहां मेरा घर है, मकान नहीं घर है, तो आप देखेंगे हम, मतलब आप क्या देखेंगे, हम देखते हैं हमारे मकान के जस्ट सामने वाला मकान कच्ची ईंटों का बना है आधा, आधा पक्की ईंटों का, लेकिन आधा कच्ची ईंटों का। और वहां पर क्या होता है, जब बारिश होती है, जब पानी पड़ता है तो वो कच्ची ईंटें भीग जाती हैं और क्या हो जाती, फूल जाती हैं। और फूलने से क्या होता है कि वो ईंटें अगर ज्यादा बारिश हो तो कट जाती हैं, क्या हो जाती, कट जाती हैं। और कटने के कारण जब वो भीग जाती, मैं ये कहानी आपको बताना, जब वो मिट्टी भीग जाती तो मुलायम हो जाती है। वहां पर क्या बनता है, उन्हीं के मकान के जस्ट पीछे, जैसे हमारा मकान है तो आ, हमारे मकान के जो जानवर हैं, गाय भैंस, वहां बांधे। और जब मिट्टी पर पानी पड़ता है तो उसकी एक अलग खुशबू आती। कच्ची मिट्टी पर आप पानी डालकर देखेंगे, जब बारिश, पहली पहली बारिश होती, क्या सुगंध आती है ना, मिट्टी की नहीं, ये प्रकृति के देन है, है ना। एक अलग सी आपके अंदर मतलब एक शांति का माहौल जागृत होता है। तो उस मिट्टी को उस सुगंध के कारण वो जानवर क्या करते, चाटते हैं अपनी जीभ से, और चाट चाट करके उनकी दीवार पर होल बना दिए, है ना, गहरा सा होल, मतलब जैसे घंटा दो घंटा के लिए हम, अब कोई जानवर के पास थोड़ी ना बैठा रहेगा, काम हो गया चले गए, बारिश हुई और वो जैसे मिट्टी भीग गई तो वो क्या चाट कर आधे घंटे में होल बना दिया गया उस दीवार पर। तो इससे क्या हुआ कि मिट्टी भीगने पर मक्खन की बात मुलायम हो जाती है, और अगर इस पर पानी और ये सूख गई तो ये कड़ी और रोड़े, रोड़े या आप कहेंगे रोलेदार हो जाती है, ठीक है ना, ढेलेदार हो जाती है। जैसे ढेला नहीं, पक्का ढेला क्या फेंक के ढेला मारेंगे, ढेला जानते हो ना, अरे इतने इतने जो आप कहते हैं रोड़े हैं, या आप कह सकते हैं इनको पत्थर, है ना, जो शहर वाले होंगे वो तो ढेले ही नहीं जानते होंगे, क्या जाने ये लोग ढेला हेला ना, हम लोग ढेला सोते फेंक करके अमिया तोड़ लिए हैं आम की ना, कच्चा आम जिसको बोलते हैं अमिया, अमिया तोड़ लिया है हम लोगों ने, है ना, तो वही ढेला हुआ करता था ना। तो आप देख क्या रहे हैं कि लेटेराइट मिट्टी से ईंट पाथा जा रहा है, ईंट बनाया जाता है। और पहले के जमाने के जो कच्चे मकान हुआ करते थे, इन्हीं ईंटों के या इन्हीं मिट्टी के ईंट बनाए जाते थे। बड़ी मजबूत मिट्टी होती है, ठीक है, याद रखना। कहा गया ये मानसून सदस्य मौसमी वर्षा वाली उष्णकटिबंधीय जलवायु की विशिष्ट मिट्टियां हैं, याद रखना। उष्णकटिबंधीय भारी वर्षा के कारण होने वाली तीव्र विचार, देखो इतनी मुलायम हो जाती है। अब देखिएगा जब अब तीव्र वर्षा नाम दिया गया, हल्की हल्की बारिश होती है तो इन्हें कोई बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि इनको ऊपर से लीपा जाता है, लिपी रहती है ना मिट्टी के, क्या मिट्टियों से लीप दिया जाता है, गोबर से लीप दिया जाता है, ताकि पानी आए तो ढनक जाए, है ना, आ, इस ईंट पर पानी पड़ने से पहले ही पानी निकल जाए। लेकिन अगर कहा गया कि भारी वर्षा के कारण होने वाली तीव्र विलक्षण, कहा गया विलक्षण क्रिया के परिणाम स्वरूप लेटेराइट मिट्टी का निर्माण हुआ है, ठीक है ना, याद रखना इस बात को। आगे बढ़ते हैं।
कहा गया लेटेराइट मिट्टी आर्द्र प्रदेशों की आ, कहा गया अपला अपक्षालित मिट्टियां हैं जिनकी उर्वरता बहुत कम होती है, एकदम होती है, ये नहीं कह सकते कि ना के बराबर, बहुत काफी कम होती है, ठीक है ना। क्या होती है? उर्वरता कम होती है। इस मिट्टी में लौह ऑक्साइड, क्या लौह ऑक्साइड और आपका एल्यूमिनियम, बताएं भाई एल्यूमिनियम का अयस्क किसे कहा जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग, ठीक है ना। कहा गया लौह ऑक्साइड एल्यूमिनियम ऑक्साइड की प्रचुरता होती है, परंतु इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरिक अम्ल, पोटाश, चूना और कार्बनिक तत्वों की कमी मिलती है। याद रखना इस बात को। यहीं से यूपीपीसीएस, आरओ आरओ यही प्रश्न अक्सर उठाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि किसकी प्रचुरता और किसकी कमी है बच्चों को पता ही नहीं होता है ना। बच्चे सोचते हैं सब मिट्टियां एक जैसी हैं, है ना, सब मिट्टियों के अलग अलग प्रचुरता और कमी है, ठीक है ना। तो हमारी लेटेराइट मिट्टी में कहा गया है लौह ऑक्साइड और आपका कहा गया एल्युमिनियम ऑक्साइड की प्रचुरता होती है, लेकिन नाइट्रोजन और फास्फोरिक अम्ल और जैसे पोटाश, चूना और कार्बनिक तत्वों की कमी पाई जाती है, याद रखना। यह मिट्टी भारत में, केरल में, कौन से आपके केरल में, तो और कहा गया पूर्वी तमिलनाडु के छोटे भाग में, उड़ीसा में छोटा नागपुर पठार, पूर्वोत्तर भारत में मेघालय के उत्तरी भाग में और कहा गया पश्चिमी घाट के पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा याद करके रखना, लेकिन ज्यादा क्षेत्र कहाँ पाया जा रहा है? केरल में पाया जा रहा है। कहाँ पाया जा रहा है? केरल में पाया जा रहा है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। और कहा गया मेघालय के उत्तरी भाग में, बस ये प्रश्न हो सकता है आपसे पूछ ले कि लेटेराइट मिट्टी मेघालय के दक्षिणी भाग में पाई जाती है, आप गड़बड़ कर देंगे ना। तो ई पॉइंट जो होते हैं, ई वाले पॉइंट, इनते प्रश्न बनत है, और जब यहाँ से प्रश्न बनत है तो हम लोगों की हवा निकल जाती है। काहे बरे? क्योंकि हम लोग तो सोचते हैं मेघालय में पाई जाती, बात खत्म कर दी है, लेकिन यहाँ से अगर प्रश्न पूछ लेंगा तो आप लोगों को पता ही नहीं चलत कहाँ से प्रश्न आवा है, ऐसे कहाँ से प्रश्न आवा आप लोगों का पता ही ना चल पावत है, ठीक है ना। तो याद रखें उत्तरी भाग में, मेघालय के उत्तरी भाग में, वही मेघालय है जहां पर भारत के, भारत की नहीं विश्व की सबसे ज्यादा वर्षा होती है। कहाँ पर? मानसिन राम पर। पहले कभी चेरापूंजी हुआ करता रहा है क्या? कौन सा चेरापूंजी हुआ करता था इसका? बताएं। इस लैंग्वेज और उस लैंग्वेज में जमीन आसमान का अंतर है ना। आप लोग सोचते हैं अरे अपनी एक अलग भाषा होती है यार, है ना, अपनी भाषा से पढ़ना और पढ़ाना अलग एक कला होती है। हम लोगों को याद रखना पड़ता है कि इस तरह बोलना है, है ना, नहीं तो हम लोग तो ऐसे बोलते हैं कि मेघालय में पाई जाती है और मेघालय के उत्तरी भाग में अगर जाकर मिल जाए तो सबसे बहुत अच्छी बात होती, और में पश्चिमी घाट के पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। लेकिन अब क्या बताएं कि पाई जाती है ना वहां पर, कहाँ पर? पश्चिमी घाट के, कहा गया पश्चिमी घाट के पर्वतीय क्षेत्रों में मिलती है मिट्टी। कौन सी? लेटेराइट। कहा गया राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण एवं भूमि उपयोग नियोजन ब्यूरो के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार यह मिट्टी भारत के लगभग एक दशमलव आठ ज़ीरो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर फैली हुई है और इस मिट्टी का कहा गया इसका सर्वाधिक विस्तार केरल केरल राज्य में है। कहाँ पर है? तो आपको याद रहना चाहिए कि केरल में पाई जाती है। लेटेराइट मिट्टी मतलब केरल राज्य। अगर आपसे केरल केरल राज्य याद रहेगा तो मेघालय का उत्तरी भाग याद रखना पड़ेगा। अगर उत्तरी भाग तुम लोग ना याद रखियो तो गड़बड़ाए जाए मैटर और एग्ज़ाम में गलत करके आई हो, क्योंकि यहाँ से कथन कारण से प्रश्न बना के दे दिन जाता है। कैसे कहा जाए, आपसे पूछा जा सकता है, यही पूछा जाए कि लेटेराइट मिट्टी के बारे में बताएँ, कथन कहा कहा जाएगा कि यह सर्वाधिक भाग केरल में पाया जाता है, ठीक है। कहा जा सकता है कारण कि यह मिट्टी भारत के लगभग एक दशमलव एक दशमलव आठ ज़ीरो लाख वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है, परंतु यह मिट्टी मेघालय के दक्षिणी भाग में पाई जाती है। क्या कहेंगे? गलत कर लेंगे, है ना। आपने एक पॉइंट अगर हो सकता है कभी कभी ये याद हो और तो ये वाला आपको कंफ्यूज कर देगा। तो आप क्या करो, आप थोड़ा कॉन्फिडेंस लेकर पढ़िएगा और ये कॉन्फिडेंस बना कर रखिएगा अपने पास ना। क्या करके रखना है? बना के रखना है, ठीक है ना। कहा गया क्षेत्र में विस्तृत है, इसका सर्वाधिक उपयोग केरल राज्य। और केरल में कहां पर पाया, केरल में कहां पर मिली मिट्टी, तो कहेंगे मालाबार तटीय प्रदेश। और इसके बाद महाराष्ट्र वो आवत है, कौन आवत है? महाराष्ट्र वो आवत है। और केरल के ऊपर जाएंगे तो कर्नाटक, और कर्नाटक के ऊपर जाएंगे तो महाराष्ट्र आता है। क्या आता है? महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में भी पाई जाती है। देखेंगे, आइए मालाबार देख लो, याद कर लो बार बार, ठीक है। कांडला तट किसके बीच में है? देखिएगा, देखेंगे ये आपका क्या है? महाराष्ट्र है। ये क्या है आपका? महाराष्ट्र है। अरे महाराष्ट्र, ये आपका क्या है? आप कहेंगे गोवा है। गोवा वाले बीच पर जाएंगे हम लोग, फोटो खींच कर लाए। इसके बीच के क्षेत्रों को क्या कहेंगे? कोंकण तट। क्या कहेंगे? कोंकण तट। लेकिन गोवा और कर्नाटक के मंगलूर वाले क्षेत्र को क्या कहेंगे? इस मंगलूर वाले क्षेत्र को, तो गोवा और कर्नाटक के मंगलूर वाले क्षेत्र को आप क्या कहेंगे? कनारी तट या कनारा तट, कनारी या कनारा तट। और मंगलूर से लेकर के कन्याकुमारी तक के क्षेत्र को क्या कहेंगे? आप कहेंगे यही तो हम बतावा चाहिए रहा है, है ना। क्या कहेंगे? मालाबार तट कहते हैं, मालाबार तट बोलत है का भाई, एका याद रखियो। अगर यह याद होएगा तुमका तो समझो सब कुछ काम होएगा, ठीक है ना। इधर आएंगे तो आप देखेंगे, देखो इधर आएंगे तो क्या देख रहे हैं, यहाँ पर उड़ीसा में महानदी मिलती, महानदी डेल्टा। महानदी डेल्टा वाले भाग को उत्कल कहा जाता है। क्या? उत्कल, ठीक है ना। लेकिन महानदी से कृष्णा नदी वाले डेल्टा क्षेत्र को क्या कहा जाएगा? तो उत्तरी सरकार कहा जाता है इनका। क्या कहा जाता है? उत्तरी सरकार कहा जाता है बाबूजी का। और कावेरी नदी के बीच तक को कोरोमंडल तट कहा जाता है। कोरोमंडल तट बोला जाता है इनका भाई। क्या बोला जाता है? कोरोमंडल तट बोला जाता है, ये याद रखना। मालाबार तट कहाँ पर होगा? यहाँ से भारत का मानसून क्या करता है? दक्षिण पश्चिम मानसून भारत में प्रवेश करता है। कुछ शाखाएं इधर से भी जाती हैं, लेकिन सबसे मेन शाखाएं इधर से जाती हैं। अरावली पर्वत से क्या होती हैं? अरावली पर्वत के समानांतर जाती हैं, इसलिए अरावली ना तो अरावली पर्वत, अब वो तो पर्वत है, वो कहाँ झुकने वाली, और ये ये तो मानसून है तो ये कहाँ झुकने वाला है ना, लेकिन ये टकरा ही नहीं पाते, इसलिए गगरी इनकी पलट ही नहीं पाती है। और यहाँ वाले क्षेत्रों में क्या वर्षा हो ही नहीं पाती है। और वर्षा जब ना होई भाई तो का होई? मरुस्थल होई। और मरुस्थल होई तो का होई भाई? भाई यहाँ ऊंट पाए जाएंगे, मरुस्थल में ऊंट होते हैं ना भाई, जहाँ कम पानी होगा वहाँ ऊंट होंगे, है ना। और यहीं पर कटीली कटीली क्या होंगी? झाड़ियां होंगी। क्या होंगी? यहीं पर कटीली कटीली झाड़ियां होने वाली हैं, तो याद रखना भैया, है ना, बड़े डिटेल के साथ आपको बता रहे हैं तो याद रखना। देखो कहा गया है कि भाई ये देखो मेघालय वाला क्षेत्र है, कहा है मेघालय वाला, ये देखो महाराष्ट्र वाला क्षेत्र बताया गया, और ये आपका कर्नाटका वाला, अरे केरल वाला क्षेत्र है, कुछ क्षेत्र आपके तमिलनाडु वाला भी बताया गया है, ठीक है ना। यहाँ आप देखेंगे कुछ क्षेत्र आपका क्या है, ई वाले छोटे छोटे क्षेत्र है, यहाँ पर आपकी लेटेराइट मिट्टी पाई जा रही है। I hope कि आप सभी लोग इसको याद करके रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। कहा गया लेटेराइट मिट्टी के रासायनिक संगठन संगठन और ऊंचाई में सामान्य संबंध पाया जाता है। इन मिट्टियों के निचले भाग में अपेक्षा ऊपरी भाग की मिट्टियां अधिक अम्लीय होती हैं। अब देखो अम्लीय और क्षारीय का एक रेशियो बताया जाता है। क्या बताया जाता है? रेशियो बताया जाता है। कहा गया हिया तक होई तो अम्लीय होई भाई, अब हिया तक का होई, ये अम्लीय होई, और हिया से हिया तक होई तो ये क्षारीय होई। तो ये काहे का रेशियो है भाई, हमका तो ना पता है, है ना। हमने कहा हिया तक होई तो ये अम्लीय होई, हिया तक होई तो ये क्षारीय होई, तो हिया का है और हिया से लेकर हिया का है भाई, ये प्रश्न तो आपसे बन सकते हैं ना। अम्लीय और क्षारीय का क्या पैमाना है बताएं भाई, आप सभी लोगों से ये प्रश्न पूछा जा सकता है, सभी लोग बताएं अम्लीय और क्षारीय में कैसे अंतर करें।
बताएं, बताओ भाई, बताओ। देखिएगा यहाँ बीच में क्या होगा, तो आप कहेंगे उदासीन सेवन होता है। यहाँ जीरो से शुरू होगा और कहाँ तक संख्या जाएगी, चौदह तक जाती है। कहाँ तक जाती है, तो आप कहेंगे चौदह तक जाती है, ठीक है ना। अब इसी को पीएच मान कह दिया जाता है। क्या कहा जाता है, पीएच। भाई बड़ा बड़ा लिख लो, है ना, पी छोटा एच बड़ा, ऐसे लिखा जाता है पीएच मान। पीएच मान होता है जो जीरो से लेकर, देखो जीरो से लेकर, जीरो से लेकर सिक्स पॉइंट नाइन तक, मतलब सेवन पहुंचने से पहले तक इसको क्या कहेंगे, अम्लीय कहते हैं। और इसको क्या कहेंगे, आप कहेंगे अम्लीय कहते हैं। और जिन पदार्थों का मान सात दशमलव एक से लेकर चौदह के बीच में होता है उसको हम क्षारीय कह देते हैं। ये पैमनवा अगर आपका याद होएगा तो काम हो जाए वाला है। क्या हो जाएगा, काम हो जाएगा। वो क्या होता है, क्षार होते हैं। इसी को क्षारीय और अम्लीय कहते हैं, ठीक है ना, याद रखना। बीच वाला क्या होता है भैया, सेवन में जो रहता है उदासीन होता है। जैसे आपके माता पिता क्या है, उदासीन है। क्यों ना तो बिटिया तरफ बोल सकते हैं ना बेटवा तरफ बोल सकते हैं, उदासीन रहते हैं। और अगर बोले तो फिर दोनों तरफ बोलेंगे, क्या रहेंगे, दोनों तरफ कहेंगे हम इधरों के हैं और इधरों के हैं, और रहते ही हैं। इसीलिए क्या होते हैं, ये उदासीन होते हैं, ठीक है ना। तो सेवन पॉइंट पर अब अगर सेवन पॉइंट से कम है तो अम्लीय है, और सेवन पॉइंट से अधिक है तो क्षारीय है। अब यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, अब समझो इस मिट्टी को। कहा गया इन मिट्टियों के निचले भाग, देखो पहली बात ये क्या है आपका, ये आपका एक खेतवा है, खेत। अरे ख्यात यात जात हो कि नहीं आप लोग भाई, ख्यात जात हो या याकटो आपका ख्यात है, ठीक है ना। और यह ख्यात में क्या है, कहा गया है, ये ख्यात में कहा गया निचले भाग की अपेक्षा ऊपरी भाग की मिट्टियां अधिक अम्लीय होती हैं। मतलब इस वाले भाग की अपेक्षा, मान लीजिए हमने इसको बांट दिया और दो भागों में जब मैंने बांट दिया तो हमने कहा इस वाले भाग, इस वाले भाग में क्या होंगी, अम्लीय है। ये भाग क्या है हमारा, ये वाला भाग अम्लीय है। मतलब यहाँ का पीएच मान 6.9 से कम है, क्या होगा, और यहाँ का पीएच मान 6.9 से अधिक है और सात से ऊपर होगा। क्या होगा, सात से ऊपर होगा। मतलब नीचे वाला भाग, इनका कहना है कि निचले भाग की अपेक्षा ऊपरी भाग की मिट्टियां अधिक अम्लीय हैं। मतलब अम्लीय वो भी है लेकिन ये सात से पहले तक का ही है। कितना, सात से पहले तक का ही है।
क्या है, अम्लीय वो भी है, लेकिन ये ज्यादा कुछ अम्लीय है ना, ये क्या है, ये ज्यादा अम्लीय है, तो ये हो सकता है 6.5 तक पहुंच जाए ना। तो ये क्या है, ऊपरी भाग ज्यादा अम्लीय है। ये याद रखना, ये पैमाने जो होते हैं ना, ये वाला, ये आपको कई नंबर दिला सकता है बाबू, ये कई नंबर दिला सकता है। गांव के हैं पर गंवार नहीं है, ये मत समझना कि आता नहीं है, है ना। अगर गांव के हैं पर गंवार नहीं है बाबूजी, हाँ आप सभी लोग जानते हैं डायलॉग गया था, गांव के हैं पर गंवार नहीं है, तो वही बात है भाई, गांव के हैं लेकिन गंवार ना है बाबू, है ना। तो बताएंगे यही आपकी लेटेराइट मिट्टी है। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं लेटेराइट मिट्टी के बारे में कुछ। अब शायद क्वेश्चन आंसर आ गए, लो भाई कर लो क्वेश्चन आंसर, अगर आए हैं तो करना तो पड़ेगा, आया है कुछ भी तो करना तो पड़ेगा आपको। क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन आंसर आपको करना पड़ेगा। आइए करते हैं। कहा गया है भारत की लेटेराइट मिट्टियों मिट्टियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? वे साधारणतया लाल रंग की होती हैं। कहा गया ये नाइट्रोजन और पोटाश से समृद्ध होती नहीं होती है, मैंने बताया था। कहा गया इनका उनका राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छा विकास हुआ, ऐसे तो मैंने कुछ नाम ही नहीं लिया है। और कहा गया है कि इन मिट्टियों में कहा गया टैपियो टैपियोका और काजू की अच्छी खेती, हाँ काजू की अच्छी खेती होती है, ठीक है, मान लेते हैं हम ना, क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं, सही बात है। तो आप देखेंगे हमने इनका अधिक, ये साधारणतया किस रंग की होती है, लाल रंग की होती है। कैसी होती है, लाल रंग की। लाल मिट्टी दूसरी है लेकिन ये साधारणतः लाल रंग की होती है। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ, आपका ऑप्शन नंबर सी सही हुआ। सही उत्तर क्या होगा, तो आप कहेंगे आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम सही प्रश्न हो गया, ठीक है ना, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत की लेटेराइट मृदा के संदर्भ में सत्य है? अब आपका एकदम सही सही बतावे है भाई, अगर आ रहा है तो। कहा गया लेटेराइट मृदा का उच्च ताप व भारी वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है। अच्छा, कहा गया लेटेराइट मृदा जैविक या ह्यूमस समृद्ध नहीं है, वह पश्चिमी बंगाल असम नहीं मैंने बात की, लेकिन लेटेराइट मृदा उच्च ताप और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती, ऐसी बात मैंने आपको बता रखी है। तो केवल और केवल क्या सही होगा, डी सही होगा, ऑप्शन नंबर डी एकदम सही, मतलब ऑप्शन नंबर एक बात एकदम सही बात कही जा रही है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया पश्चिम बंगाल की तुलना में आंध्र प्रदेश की शुद्ध रोपित क्षेत्र क्षेत्र की उसके कुल क्षेत्रफल में प्रतिशतता कम है। अधिकांश आंध्र प्रदेश की मृदा कहा गया मखरला प्रकार या लेटेराइट मिट्टी की है। बताएं भाई कौन सी बात यहाँ पर एकदम सही उत्तर दे रही हैं? तो आप सभी लोगों से चिल्ला चिल्ला कर कह रही हैं कि मैम मुझे ले लीजिएगा, मैम मुझे ले लीजिएगा। तो आप सभी लोग सही सही उत्तर का चयन करें, कौन सी बात यहाँ पर एकदम सही होगी, जल्दी से आप सभी लोग बताएं। आप क्या बताएंगे? आप कहेंगे एक बात बिल्कुल सही है, लेकिन अधिकांशता तो हमने केरल में बताया था आपको, कहाँ पर? केरल वाले क्षेत्र को हमने आपसे परिभाषित किया था। अधिकांशता की बात कर दी गई, ऐसा नहीं कि आंध्र प्रदेश में नहीं पाया जाता, अधिकांशता तो ये केरल की मिट्टी है। कहाँ की है बाबूजी? केरल की है, याद रखना। तो आप कहेंगे एक बात सही कि पश्चिम बंगाल की तुलना में आंध्र प्रदेश के शुद्ध रोपित क्षेत्र की उसके कुल क्षेत्रफल के प्रतिशतता कम है, लेकिन आपकी दूसरी बात गलत है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया लेटेराइट मिट्टी मिलती है, हमने उत्तर प्रदेश तो बताया ही नहीं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, महाराष्ट्र में। अगर केरल के बाद किसी का नाम आता है तो वो क्या होगा? तो आप कहेंगे महाराष्ट्र का आता है। किसका आता है? तो आप कहेंगे महाराष्ट्र का नाम आता है। याद रखना वही महाराष्ट्र है बाबूजी जो आपकी लोनार झील, कैसी झील है? लोनार झील, जिस किसके कारण बनी? उल्का पिंड के गिरने से, उल्का पिंड के गिरने से बनी है ना। जल्दी से आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर उसके बाद क्या होगा कि आपके ही बीच एक मेंस यूपीपीसीएस या यूपीपीएससी कह सकते हैं आप ना, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए जितनी भी वैकेंसी आती है उसकी जीएस पूरी अलग-अलग टीम के द्वारा इस चैनल पर या इस चैनल के माध्यम से दूसरे चैनल पर बनाने का प्रयास पूरा किया जा रहा है, ठीक है ना, याद रखना। महाराष्ट्र में आप कैसी ये उल्का पिंडी झील है, उल्का पिंड के गिरने से क्या हुआ था, यहाँ पर गड्ढा हो गया था और उस गड्ढे में जब जल भर गया तो क्या बन गई, लोनार झील। लोनार झील अपने किसके लिए, रंग बदलने के लिए जानी जाती है, रंग बदलने के लिए, कभी गुलाबी, कभी लाल, कभी कुछ होती है, कभी प्यार जताती है कि हम इस प्रकृति से प्यार करते हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में बातचीत करेंगे हम लोग तो उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश जनसंख्या के तौर पर भारत का सबसे बड़ा राज्य उभर कर आता है उत्तर प्रदेश ना।
और उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे तो आपके उत्तर प्रदेश में कई ऐसी जनजातियां हैं जो पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश में और देखेंगे तो आपकी फुलहार झील पाई जाती, कई ऐसे बांध वगैरह हैं जैसे रिहंद बांध है ना, ये सब बेतवा बांध है, ये सब आपके उत्तर प्रदेश में ही, माता तीला बांध है, ये सब उत्तर प्रदेश में ही पाए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में कई प्रकार के आपके दर्रे पाए जाते हैं, जैसे शिपकिला दर्रा, रोहतांग दर्रा और आपका बड़ा लाचा दर्रा। पंजाब आपका क्या कहें पंजाब के बारे में, पंजाब राज्य एक ऐसा राज्य है जो आपके कश्मीर, पंजाब देखो पाकिस्तान से सीमा साझा करता है कौन? पंजाब। पंजाब, गुजरात, राजस्थान, आपका जम्मू कश्मीर और आपका लद्दाख क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <coughs> कहा गया लेटेराइट मिट्टियों का प्राधान्य है तो मालाबार तटीय प्रदेश। अरे भाई अगर ई प्रश्न में आप भूल गए तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगा ना, तो ई तो आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है ना। क्या करना है, ई वाला पोर्शन आपका बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, ठीक है ना, याद रखना। कौन होगा तो आप कहेंगे बिल्कुल मालाबार तटीय प्रदेश में है। कोरोमंडल मैंने बताया, लेकिन यहाँ पर वापिस जाता हुआ भारत का मानसून है। आगे बढ़ते हैं। कहा गया निम्नलिखित कथनों में कौन लेटेराइट मिट्टियों के लिए सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है? तो देखेंगे वे आर्द्र अपक्षालित प्रदेशों की मिट्टियां हैं, वे बहुत ही बहुत ही अपक्षालित मिट्टियां हैं, उनकी उर्वरता कम होती है, उनमें चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। क्या चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है क्या? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर देंगे, चूना आपका प्रचुर नहीं है, चूना आपकी कम मात्रा में पाया जाता है। क्या? कम मात्रा में, ठीक है ना। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन, क्योंकि पूछा है, हम्म, पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो ये सही नहीं है क्योंकि चूना क्या पाया जाता है लेटेराइट मिट्टी में, नाइट्रोजन, फास्फोरिक अम्ल, चूना और आपके कार्बनिक तत्वों की कमी पाई जाती है या कम पाया जाता है, ठीक है ना, याद रखना इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है भारत में निम्नलिखित में, में से कौन सा मृदा, मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है? तो लेटेराइट मिट्टी। इंपॉर्टेंट है, जीके जीएस जैसा ये क्वेश्चन है तो आप इसको याद कर ले एकदम। कौन सी है? लेटेराइट मिट्टी है। कौन सी मिट्टी होगी? तो आप कहेंगे लेटेराइट मिट्टी होगी, ठीक है। अब आगे बातचीत करते हैं दोमट मिट्टी की। देखो इस मिट्टी का नाम दोमट या इसी को जलोढ़ मिट्टी के नाम से जाना जाता है। किस मिट्टी? अरे इसी मिट्टी पर हम जो खाते पीते हैं, खाने पीने का मतलब जैसे आपका गेहूं, चावल, सब्जी, ये सारी चीजें जितनी हम लोग खाते पीते हैं, इसी जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी या कछारी मिट्टी पर, इन सब का नाम एक है ना। चाहे जलोढ़ मिट्टी कहें, चाहे दोमट मिट्टी कहें, चाहे आप इसी को कछारी मिट्टी कहें, ठीक है। लेकिन आपकी जो जलोढ़ मिट्टी है कई प्रकार में बटी हुई है। कितने प्रकार में? कई प्रकार में। आप देखेंगे इस जलोढ़ मिट्टी को हम लोग चार भागों में बांट लेते हैं, ठीक है। सबसे पुराना इसका बांगर क्षेत्र आता है। कौन सा क्षेत्र है? आप कहेंगे सबसे पुराना इसका क्षेत्र बांगर क्षेत्र है। कौन सा? बांगर क्षेत्र है, ठीक है ना। उसके बाद आप देखेंगे एक खादर क्षेत्र आता है, खादर, खादर जलोढ़ मिट्टी। एक आपका ये बांगर, एक आता है भावर क्षेत्र, और एक आपका चौथा आता है तराई क्षेत्र। कौन सा? तराई क्षेत्र। इन चार भागों में इसको क्या किया गया? तोड़ा जाता है। क्या किया गया है? तोड़ा गया है। देखो जो बांगर क्षेत्र है, डिटेल में सब कुछ है, समझ लो और अच्छे समझ में आ जाएगा। जो बांगर क्षेत्र, देखो जब मिट्टी, जैसे ये जलोढ़ मिट्टी है आपकी, ठीक है ना, इधर बताते हैं, जैसे आपकी ये जलोढ़ मिट्टी है, इसको मैंने क्या किया, चार भागों में इसको मैंने तोड़ा, चार भागों में तोड़ा। अब इस मिट्टी में, इस मिट्टी में क्या है, तो ये मिट्टी आपके शिवालिक के गिरिपादों पर पाई गई। कहां पर? शिवालिक के गिरपाद पर, ठीक है ना, शिवालिक के गिरपाद पर की बात कही गई। और ये कौन सी मिट्टी होगी, तो आप कहेंगे भावर क्षेत्र या भावर मिट्टी, ठीक है ना। ये उप मिट्टियां हैं किसकी? जलोढ़ मिट्टी की। और इसी के भावर क्षेत्र के दक्षिण में अगर जाएंगे, यहीं पर दलदली क्षेत्र को, दलदली क्षेत्रों को तराई क्षेत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तराई क्षेत्र, ठीक है ना। अब आती है बीच वाली मिट्टी। अब दो मिट्टियां तो यहीं पर हो गई, इसके दक्षिण में आ रहे हैं तो कौन सा? तराई क्षेत्र। और जाएंगे तो इस वाली मिट्टी पर, इसी को नवीन मिट्टी, नवीन मिट्टी कहा जाता है। क्यों? यहाँ पर बाढ़ का पानी आपके हर साल पहुंचता रहता है, और जैसे ही बाढ़ का पानी यहाँ से निकला या बाहर हुआ तो यहीं पर रबी की फसल, मतलब आपका गेहूं, चना, मटर, सरसों वगैरह फसलें की जाती। कहाँ पर? जहां पर आपका नवीन, जहां पर आपकी खादर मिट्टी है। कौन सी? खादर मिट्टी। और सबसे ऊपरी परत पर, या यूं कहेंगे ऊंचाई पर, ऊंचाई के तौर पर मिट्टियां बताई जा रही, क्योंकि यहाँ पर ये अधिक ऊंचाई पर होने के कारण यहाँ पर बाढ़ का पानी जाता ही नहीं है। कहाँ पर? तो आप कहेंगे बांगर क्षेत्र, बांगर क्षेत्र। इसी को प्राचीन या पुरानी जलोढ़ कहा जाता है, पुरानी जलोढ़ नाम दिया जाता है, जलोढ़ मिट्टी। इसी मिट्टी को कहा जाता है, किसको? बांगर क्षेत्र को। बांगर क्या होता है? पुराना। आपसे कहा जाता है ना, बांगर लोहा दे दो, लेने वाला कबाड़ी आया है, बोलते ना। बांगर मतलब पुराना कबाड़, कूड़ा कर, मतलब कबाड़ दे दीजिए, जो लोहा प्लास्टिक पड़ा हो, पेपर वेपर हो, भाई दे दो पुराने। तो पुराना का मतलब बांगर है। क्या है? बांगर है, याद रखना। और यहाँ पर कोई उपज नहीं होती है, ऊसर होते हैं। ऊसर जानते हो ना, जब आपके क्षेत्र के अकॉर्डिंग आप जिस लेवल पर रह रहे हैं उससे थोड़ा सा ज्यादा ऊंचा, वो ऊसर पर आता, क्योंकि वहां पानी, बारिश का पानी टिक ही नहीं पाता है। अगर बारिश हुई तो सर से नीचे, है ना, क्या होता है, अगर मान लीजिए या ये यहाँ पर ये ऊंचा वाला क्षेत्र है और लेकिन जो मेन समतल वाला क्षेत्र है ये यहाँ पर है। अब यहाँ पर बारिश होगी तो यहाँ यहाँ से ढनक आएगा, जल तुरंत नीचे आएगा। इसका मतलब जल, बारिश का पानी भी वहां नहीं टिक पा रहा है और बाढ़ का पानी पहुंच ही नहीं पा रहा है। तो इसका मतलब वो कैसा क्षेत्र होगा? ऊसर क्षेत्र। यहीं पर रेह पाई जाती है, रेहू। अरे जो बचपन में हम लोगों ने कपड़े धुले हैं भाई रेहू की, इसीलिए कहते हैं गांव के हैं पर गंवार ना है, है ना। अरे गांव की चीजों से लोग UPSC क्लियर किए हैं, कुछ लोग बोले हैं, इसलिए मैं ये शब्द बार बार बोल रही हूँ, ठीक है ना। बार बार इसलिए ये शब्द बोला जा रहा है, ठीक है, याद रखना इस बात को। गांव के हैं पर गंवार ना है, गलती मत करना इस बात की, ठीक है ना। तो ये ऊसर वाला जो क्षेत्र होता है यहाँ का किया जाता है, यहाँ देखना वो लोग बैठने जाते हैं जो नकारे निकम्मे टाइप के होते हैं। मतलब आप देखेंगे वो लोग यहाँ शाम को मिलेंगे उसरवा में, कहेंगे उसरवा में मिलते हैं कौन, जिनको शाम को पीना है तल्ली होकर घर आना है उसरवा में मिलेंगे, जिनको बीड़ी सुलगा के पीना उसरवा में मिलेंगे, जिनको सिगरेट सुलगा के पीना है उसरवा में मिलेंगे। ये उसरवा उस लिए प्रसिद्ध होता है। ये ऊसर जो है यहाँ पर कुछ नहीं होता है ना, यहाँ पर उपज जैसी बात ही नहीं, बस वही रे, और उस रेहू पर या रे पर आपकी ककड़ी पाई जो टाइट टाइट पथरीली होती है ना, छोटी छोटी कंकड़े पाई जाती हैं। हम लोग पहले रेहू लेने जाते थे तो अच्छा सा चुनना पड़ता था कि यहाँ अच्छी वहां अच्छी। ये भी एक अलग सी एक क्वालिटी अपनी थी ना कि कौन सी रेहू ज्यादा अच्छी है। जहां पर क्या होता है भाई, ये नमक वगैरह जो होता है वो क्या हो जाता है वहां ज्यादा हो जाता है ना, और नमक के कारण ही वो रेहू आपके कपड़ों को चमाचम, जैसे आज के बिल और रिल और जो भी साबुन आते हैं ना, रिन ना दिखाए जाते हैं, उनसे कहीं ज्यादा साफ करते थे। ये सच है एकदम, याद रखना। मैंने चार मिट्टियों को आपको आपके तरीके से समझाने का प्रयास किया ताकि आपको वो चीजें जरूर समझ में आए। आगे बढ़ते हैं।
अब आता है, कहा गया है नदियों द्वारा लाई गई मिट्टियों को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। नदियों द्वारा बहा बहा कर लाई गई। क्यों हमारे उत्तर प्रदेश में, क्यों हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा क्यों जनसंख्या पाई जाती है? क्यों? कोई कारण होगा तभी, ठीक है, बताएंगे आप लोग। कहा गया राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण एवं भूमि उपयोग नियोजन ब्यूरो की न्यूनतम रिपोर्ट के अनुसार जलोढ़ मृदा देश के तैंतीस दशमलव तीन, तैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत भागों के लगभग 11 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। यह मिट्टी पंजाब से लेकर, कहा जाता है ना, कन्याकुमारी से लेकर, अरे कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, उसी तरह पंजाब से लेकर असम तक की बात की जा रही, कहाँ तक? असम तक के बेल्ट पर फैली हुई है। कहा गया है कि विशाल मैदानों, मैदानी भागों के साथ साथ नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी घाटियों में फैली हुई है। इनका निर्माण हिमालय एवं तथा प्रायद्वीप से प्राप्त कहा गया मालवा एवं मालवा, मालवा पठार नहीं, मलवा ना, मलवा तथा अपसारी सागर द्वारा छोड़े गए गाद द्वारा, अरे जो मलबा बहा कर लाया जाता है उन्हीं से हुआ है ना, उन्हीं से आप देखेंगे तो यहीं से हुआ है, ठीक है, छोड़े गए गाद द्वारा हुआ है। इनका रंग हल्के धूसर रंग से भस्मी धूसर के बीच, और कहा गया है गठन, इनका गठन जो होता है गठन रेतीली से, कहा गया है रेतीली से गाढ़ी दोमट के बीच पाया जाता है। रेतीली मतलब रेत भी पाई जाती है, मैंने बता दिया रेत पाई जाती है, तो रेतीली से लेकर गाढ़ी दोमट मिट्टी तक पाई जाती है, गाढ़ी दोमट के बीच तक की बात कही गई है, इंपॉर्टेंट है, चिपका लो। आगे देखो कौन कौन सा क्षेत्र बताया हमने आपको, इस बेल्ट के माध्यम से याद कर लो ना। यहां से क्या पंजाब से लेकर असम तक की बात कही गई, देखो ये पूरा बेल्ट यू पंजाब से लेकर असम तक की बात कही गई है, ठीक है ना। और ये पूरा बेल्ट आपका देखो कौन सा आ रहा है, तो आप कहेंगे कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी का बेल्ट आ रहा है। इधर वाला देखो ये यहाँ से पूरा ऐसे बंधवा कर एकदम छीक कर लेके जा रही जलोढ़ मिट्टी ना, कौन है ये जलोढ़ मिट्टी ऐसे फैली है, हाँ ये ऐसे भारत में यहाँ यहाँ थोड़ी थोड़ी भी फैली है, ठीक है ना, याद रखना इस चीज को, ठीक है, याद रखना इस चीज को, ठीक है ना, क्या है इस चीज को आप सभी लोग याद रखना। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के क्रम पर आप देखेंगे कहा गया दोमट मिट्टी में पोटास, फास्फोरिक एसिड, चूना और जैविक पदार्थों की प्रचुरता पाई जाती है, परंतु इनमें नाइट्रोजन, ह्यूमस और की क्या कमी पाई जाती है। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि जलोढ़ मिट्टी में या आपकी दोमट मिट्टी में क्या प्रचुरता किसकी है, तो आप कहेंगे पोटास की, फास्फोरिक एसिड की और चूना की यहाँ पर क्या है, प्रचुरता है। जैव पदार्थों की प्रचुरता है, जैव पदार्थों की क्या है, प्रचुरता है, परंतु इनमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी होती है। अगला कहा गया फलीदार फसलों से, जैसे आपका जो अरहर की दाल होती है, चने की दाल होती है, उससे क्या होता है, उससे क्या होता है, उससे क्या होता है, तो आप कहेंगे फलीदार फसलों की खेती से इनमें तेजी से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण संभव है। तो फलीदार जैसे आपके मटर कैसी फलीदार है, है ना, तो मटर के पेड़ से क्या करेंगे, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकते हैं, ठीक है। ये मिट्टियां सिंचाई है तो कहा गया सर्वायुक्त है, इनकी मदद से इनमें चावल, गेहूं, गन्ना, जूट, कपास, मक्का, तिलहन, फल, साग, भाजियां या सब्जियों खेती की जाती है। मतलब दोमट मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी या कछारी मिट्टी एक ऐसी मिट्टी, लगभग इसमें देखेंगे आप खाने पीने की सारी चीजें आ रही हैं। पीने में जैसे गन्ने का जूस आप पीते हैं तो चावल भी आ रहा है, गेहूं भी आ रहा है, गन्ना भी आ रहा है, जूट भी आ रहा है, कपास ना, आप जैसे कॉटन के कपड़े पहने तो किसका, कपास का प्रयोग करते हैं, मक्का, तिलहन, तिलहन आप जान रहे हैं, फल है ना, सब्जी, साग सब्जियां हरी जो खाते हैं जिनका प्रयोग करना चाहिए। तो ये कहाँ पर सारी की सारी दोमट मिट्टी पर हो रही। कहा गया सामान्यतः दोमट मिट्टी में 40% बालू के कण और 40% मृत्तिका कण एवं 20% गाद या आपका इसी का नाम पांच कण कहा जाता है, पांच कण के कण पाए जाते हैं, ठीक है ना। अब बहुत से बच्चों को अगली वाली क्लास में बताएंगे, अभी यही क्योंकि लंबी चली जाएगी तो टाइम हो जाएगा, तो अगली वाली क्लास में मैं आप सभी लोगों को कि मृत्तिका के कितने अ, अ, मिलीमीटर किसको मृत्तिका कहा जाता है, किसको आप कहेंगे कि किस कितने कौन से ऐसे मोटे कण होते हैं जिन्हें कण कहा जाता है, किन्हें बड़े कण, इन सब के बारे में अगली क्लास में अलग से आपको बता देंगे, ठीक है। कहा गया बलुई दोमट मिट्टी की जल धारण क्षमता सबसे कम है, तो किसकी, बलुई जो दोमट मिट्टी वो कहाँ जल लेती है। आप देखेंगे कि बालू पर आप जब गंगा किनारे जाते हैं, बालू पर अगर आप पानी डालते हैं तो नीचे से आप देखें, ऐसा करके प्रयोग कर सकते हैं, आप अपने घर पर बालू लाएं, उस पर पानी डालें, है ना, और पानी डालने के बाद और आगे आप मिट्टी रखें, ऐसे थोड़ी दूर पर एकदम कड़ी वाली नीचे मिट्टी, उसके ऊपर बालू रखें, आप देखेंगे कि बालू ज्यादा या बलुई दोमट मिट्टी आपकी क्या करेगी, पानी ज्यादा नहीं ग्रहण करती है, ठीक है ना, याद रखना इस बात, क्योंकि इसमें रवे भारी मात्रा में एवं बड़े होते हैं, इसलिए वो ज्यादा एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
कहा गया जलोढ़ मिट्टियों को दो उपवर्गों में, देखो इसके मेन तो दो उपवर्ग है, एक पुरानी जलोढ़ मिट्टी, एक नई जलोढ़ मिट्टी, लेकिन मैंने आपको चार बताया, उन सबकी यहाँ पर बात मैंने कर रखी है। आइए देखते हैं। कहा गया जलोढ़ मिट्टियों को दो उपवर्गों में विभाजित किया जाता है, तो नवीन जलोढ़ या इसी को खादर मिट्टी कहते हैं। इन मिट्टियों का विस्तार नदी के बाढ़ के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है, जहां प्रतिवर्ष बाढ़ के दौरान मिट्टी की नवीन परत का जमा होता रहता है। इस मिट्टी के जल धारण क्षमता अधिक होती है, यह मिट्टी सदैव उर्वर बनी रहती। कौन सी मिट्टी? तो आपकी खादर मिट्टी सबसे उर्वर बनी या उर्वरकता वाली कोई मिट्टी है तो वो आपकी खादर मिट्टी है। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी के अंतर्गत ही आपकी खादर मिट्टी आ रही है। अब आता है प्राचीन जलोढ़ या इसी को बांगर कहा जाता है। कहा गया बांगर मिट्टी की स्थिति बाढ़ की पहुंच से दूर कुछ ऊंचाई पर होती है। मैंने जैसे समझाया, अगर आप वो स्थिति समझ गए तो मान के चलो कि तुम्हारा पक्के नंबर है, उनके बाहर अगर आप समझना चाहते हैं तो भाई ना समझा पाबा। हाँ, आपको बड़े अच्छे से मैंने समझाया कि अगर आपके गांव के घर खेत इतनी ऊंचाई तक है और उसरवा देखेंगे ऐसे ऐसे होते हैं, ऐसे ऐसे। अब इन उसरवा में पानी बरसे या यहाँ पर बाढ़ आए तो यहाँ जाए का ना जाए, और जब यहाँ ना जाए तो क्या हो, बाढ़ की पहुंच से क्या होते हैं, कुछ ऊंचाई पर होती हैं, यहाँ तक बाढ़ पहुंचा कुछ ऊंचाई तक हुआ था, इसलिए इन्हें पुरानी जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या इन्हें को बांगर कहा जाता है। यहाँ मिट्टियों का रंग गहरा पीला या रक्ताम भूरा पाया जाता है, जिसमें चूनेदार कंकड़ के पिंड पाए जाते हैं। और अधिक कैसे चूनेदार, देखो चूना अधिक होता है इसमें, चूनेदार कंकड़ के पिंड अधिक पाए जाते हैं। बांगर मिट्टियों पर लवणी, देखो लवण की बात आ गई ना, लवण मतलब नमक की बात, लवणी और क्षारीय प्रस्फुटन के कारण अरेह का जमाव मिलता है। जो मैंने आपको समझा दिया वही पूरी बात यहाँ पर अब बुक की भाषा पर लिखी है। और आप जानते हैं आजकल की लैंग्वेज बच्चा क्या समझना चाहता है, अपनी भाषा में समझा दो बात खत्म, है ना। वो बात अगर आपका समझ में आ जाए तो बल्ले बल्ले लल्लन टाप आप रहते हैं एकदम ना, खुश, आपको जिंदगी में कभी भूले ना पावे उस रवा पे हम क्या करने जाते थे, हाँ वही बात है, ठीक है। लवणी और क्षारी, और क्षारिया का मतलब अब यहाँ का हो गया, अब यहाँ हो कि सात से या आप कहेंगे सात दशमलव एक या सात से पार है, ठीक है ना। और यह मिट्टी कम उर्वर होती है, अरे उर्वर ही ऊसर रहते हैं, ऊसर पड़े रहते हैं, और इसमें नियमित उर्वरकता की आवश्यकता होती है। अगर ये का ज्वातक है, बवक है कुछ, तो इमा क्या उर्वरकता की शक्तियों को नियमित तरीके से डाला जाए तो शायद यहाँ पर हो सकता है। आइए अब आगे बातचीत करते हैं प्रश्न। अच्छा।
अब आपका आपका आता है भावर क्षेत्र। मैंने कहा शिवालिक के गिरपादी क्षेत्रों में जलोढ़ पंख पाए जाते हैं। क्या? जलोढ़ पंख पाए जाते हैं, ठीक है, जिनकी मिट्टी स्थूल और कहा गया गुटिका युक्त होती है। ऐसे आप मिट्टी को बढ़िया गुंठा गुंठा के खेलते हैं ना, जिससे खिलौने वगैरह बनाए जाते हैं, गुंठा गुंठा, वही गुटिका युक्त होती है, इसे भावर कहा जाता है। भावर की दक्षिणी, अब देखो आपका कहा जाता है ये आपका कौन सा है? ट्रांस हिमालय, ये आपका आप कहेंगे महान हिमालय, ये आपका लघु हिमालय, ये आपका शिवालिक हिमालय। शिवालिक हिमालय के गिरिपादों पर क्या पाई जा रही है? आप कहेंगे भावर मिट्टी या भावर भावर मिट्टी पाई जा रही। अब कहा गया है, अब इन मिट्टियों के, इन शिवालिक के गिरिपादों के दक्षिण की तरफ क्या पाया गया? दक्षिणी दलदल और गाढ़ी मिट्टी वाले क्षेत्र को तराई क्षेत्र कहा जाता है। क्या? तराई क्षेत्र या तराई कहा जाता है। यहाँ की मिट्टी में नाइट्रोजन और जैविक पदार्थों की प्रचुरता होती है। नाइट्रोजन और जैविक पदार्थों की क्या होगी? प्रचुरता पाई जाती है और फास्फेट की कमी पाई जाती है। यहाँ के सिंचाई भागों में प्राप्त प्राचीन जलोढ़ को राद, देखो यहाँ पर आप देखेंगे किसी किसी बुक में राड लिखा है ना, और राद कहा जा, नाम से जाना जाता है। तो आप देखेंगे कि आपके भावर वाले क्षेत्र के दक्षिण में जो तराई क्षेत्र है उनको कहा गया, यहाँ के ऊंचाई भागों में प्राप्त प्राचीन जलोढ़ को क्या कहा जाता है? राड कहा जाता है, राड, ठीक है ना, याद रखना इसको। आगे बढ़ते हैं और आता है आपके सामने पहला प्रश्न। अगर अब गलतियां किए तो समझ लेना आपका ख्याल अच्छा नहीं आएगा मेरे मन में। हाँ, कहा गया जलोढ़ मिट्टी के संदर्भ में नीचे दिए गए चार कथनों में से कौन में से सही कथन को चुनिएगा। कहा गया यह मिट्टी भारत के कुल भाग के करीब चौदह प्रतिशत हिस्से पर है। अच्छा, हमने तो और बताया है। कहा गया इस मिट्टी में फास्फोरिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह मिट्टी रे, धूर, चोपन जैसे नामों से भी जानी जाती है। यह मिट्टी उपजाऊ नहीं है। अरे भाई ऐसी बात नहीं है ना, आपकी जलोढ़ मिट्टी की बात हो रही है और जलोढ़ मिट्टी में तो आप ऐसी हर एक चीज देख रहे हैं जो लगभग आपकी सब कुछ हो रही है। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि कौन सा सही है। तो आप क्या बताएंगे? आप कहेंगे भरपूर मात्रा में फास्फोरिक एसिड इस मिट्टी में पाया जाता है, ठीक है ना। मैंने कहीं रेह मिट्टी किसको कहेंगे? तो रेह तो उसी को कहेंगे ना जहां आपकी बांगर है। तो ये मिट्टी के रेह, धूर, चोपन जैसे नामों से भी जानी जाती है। तो जलोढ़ मिट्टी जानी जा रही क्या? ये तो इसके उपनाम है, ठीक है ना। आगे।
कहा गया भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो आप कहेंगे जलोढ़ मृदा है। कौन सी मृदा है? जलोढ़ मृदा है। सबसे उपजाऊ मृदा है। कौन सी? जलोढ़ मृदा। आगे बढ़। कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित होती है? तो नदियों द्वारा बहा करके या आपके मलबा द्वारा या अवसादों द्वारा बहा करके लाया गया है, कौन सी मिट्टी को? जलोढ़ मिट्टी को। कौन सी मिट्टी है? जलोढ़ मिट्टी है। आगे बढ़ते हैं। अब कहा गया भारत में सबसे बड़ा मिट्टी का वर्ग है, एक ग्यारह लाख वर्ग किलोमीटर तक ये मिट्टी फैली। किसका? आप कहेंगे कछारी मिट्टी। मैंने इसीलिए पहले बता दिया था, इसी जलोढ़ मिट्टी को कछारी मिट्टी, इसी जलोढ़ मिट्टी को आप क्या कहेंगे? इसी जलोढ़ मिट्टी को कछारी मिट्टी, दोमट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी कह सकते हैं। आगे बढ़। कहा गया निम्नलिखित में से मिट्टी का कौन सा वर्ग भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला है? अभी तक जितनी मिट्टियां मैंने पढ़ी उनमें तो जलोढ़ मिट्टी है। कौन सी मिट्टी है? जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है ना। तो जब अभी तक जितनी बातें हमने पढ़ी उन्हीं से प्रश्न बन रहे हैं। आगे है, कहा गया गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। अब गंगा के मैदानों की हो, चाहे आपकी गोदावरी के मैदानों की हो, चाहे कृष्णा के घाटियों की हो, तो किसको क्या कहेंगे? देखो नवीन मिट्टी को क्या कहेंगे? तो नवीन मिट्टी को खादर कहते हैं। नवीन मिट्टी को खादर के नाम से जाना जाता है। और कहेंगे बांगर मिट्टी को पुरानी जलोढ़ कहा जाता है। और भावर मिट्टी को क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे कि ये आपके शिवालिक के गिरपादों पर पाई जाती है। आगे है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा की जल धारण क्षमता सबसे कम है? क्योंकि यहाँ पर छोटे छोटे बड़े बड़े कंकड़ पाए जाते हैं। कौन सी होगी? बलुई मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी है। कौन सी? बलुई दोमट मिट्टी, दोमट बालू नहीं, बलुई दोमट मिट्टी है आपकी। आज का ये लास्ट प्रश्न है, कहा गया है मैंने लोम नाम लिया था, कहा गया है आपकी तुमती लोम मिट्टी में पाए मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? कहा गया बालू कण मिलता है, चिकना कण या आपके पांच कण या सभी प्रकार के कण मिलते हैं। तो बालू का कण बताया गया, चिकना कण भी बताया गया आपको, और आपके पांच कण भी मैंने थ्योरी पर ही बताया है अभी ना। तो अगर इस तरह आप पढ़ेंगे तो आपका वास्तव में कोई प्रश्न नहीं छूटने वाला है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर ऑन कर लें, इससे आपके समय समय पर नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा और आप अपनी क्लास को दिए गए समय पर देख सकते हैं। तो आज की क्लास यहीं तक। अगर आपको क्लासें पसंद आ रही हैं तो आप ज़रूर लाइक शेयर करें और यहाँ तक वॉच करके आए तो थैंक यू सो मच आप सभी लोगों को। हमेशा आप सभी लोग क्या करते रहे, हँसते मुस्कुराते रहे, क्या रहे, हँसते मुस्कुराते रहे भाई ना, खुश स्वस्थ ज़बरदस्त रहे। तो आज की क्लास यहीं तक, थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखें, अपने साथ सभी अपनों का ध्यान रखें। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।